कुड मॉर्निंग बच्चो आज मैं आपको क्लास 10 नगीन प्रकाशन का प्रिश्णावली 4D का प्रिश्ण क्रमांग संख्या 37 इस वीडियो में कराने जा रहे हैं बच्चो अगर समझाने का तरीका अच्छा लगए तो बेरे चैनल को सुस्क्राइब जरू कर देना तो कोशन में बोला है की एक प्रती लीटर पेट्रोल में X किलो मीटर जबकि का था बी प्रती लीटर पेट्रोल में X ौ2 कार आं और एक कार ऑम आप 1 रिटर पेटरोल है तोसे आपwater पेडल आयांWe का पाकाने पेट्रोल आपके पाल ये ऑर वीडियू तो उसमें यह किलो मिटर का मतंब कुछ भी मैं चिलो मीटर का में कुछ भी यह सकता है और छो आठ है चल जो smar आप्टी ऐए पेट्रोल में यह से जितनी आपकी 입니다 आपके से ऑना और ज़नों ले रहे किलोमेटर जाती है हम जाक यतना रहे हैं दोनों 400 किलोमेटर जा रही है ज़दी कार यहीं बी की अपेक्षा 4 लीटर पेट्रोल ज्याधा खर्च करती अब देखो कर यह ज्यादा तो कि फिस घल रही है ना बी कितना चल रहे हैं भी उत्रे में x+, fak hazard किलोमेटर जैसे अगर आप अपकी जा रहे हए तो जदुघ 박ई करते है तो में भ्रोड जात कीजिए को कुष्ट्न दोड़ा बढ़ा है लेकिन तोड़ तोड़के सोलब करेंगे यह आसानी से सॉलब हो जाएगा तो सबसे पहले तो आप लिख लो की कार पहली वाली कार आपकी 85 के निमे लिख लो इसे एक लीटर पेट्रोल में चलती है अब कितना एक्स किलो मीटर चलती है आपके ना एक्स प्लस फाइफ किलो मीटर चलती है यह तो आपको कोशन में दो ने दिया हुआ है अब आप देखो तो कार एचार सो किलो मीटर चलने में लगा पेट्रोल बनाबर वह हो जाएगा आपके पास जितना पेट्रोल लगा तो कितना चार सो बटे एक्स यहां लिख दो आप चार सो और बटे एक्स कार बी का कितना हो जाएगा भाई दूरी तो उतनी चली लेकिन उसने कितना चला वह उसका लगेगा आपका एक्स प्लस फाइफ यहां लिख दो औ और कार बी पिर यही पूरा 400 किलोमेटर चलने में लगा पेट्रोल बराबर हो जाएगा आपके पास 400 और नीचे एक्स प्लस 5 यह हो गया नीचे तो एक्वेशन क्या बन गई आपकी यहां आप लिख दो प्रश्ना नुसार प्रश्ना नुसार आपके पास पहला बन गया देखो पहला बन गया आपके पास 400 और एक्स माइनस 400 और एक्स प्लस 5 फिर दोनों कितना पेट्रोल लगा रही है देखो वह चार किलोमेटर चार ज्यादा पेट्रोल लगा रही है ना चार लीटर तो यहां लिख दो फोर अब एक्वेशन बन गई इसको सॉल्व कर लेते हैं पहले इसको इससे मुल्टिप्लाई कर लो क्योंकि LCM हो जाएगा यहां देखो लिख दिया हमने X यहां पर एक्स प्लस 5 जब LCM निकालना होता है ऐसे नंबर को तो नीचे दोनों नंबर को एक साथ लिख दो एक को इससे मुल्टिप्लाई कर दो बस बन गया तो देखो X को इससे मुल्टिप्लाई करेंगे तो सबसे पहले यहां लिख दो कि 400 और यहां लिख दो X प्लस 5 देखो ऐसे जलत नहीं होगा फिर साइन माइनस का लगा दो नहीं को एक्स को चर्थ लिख दो चार से मुल्टिप्लाई करा तो ऑगया 400X इधर आपका चार अभी वैसे कर वैसे रहने दो इसको इससे मॉटिप्लाई कर दो तो 400 को एकशे मॉल्टिप्लाई करा हो गया 400is 400 को 550 करा तो 25जाए माइस का फिर चार City नीचे इसको भी मॉल्टिप्लाई कर दो four.x fix square से मॉल्टिप्पेऑ चोंझ हो गया अप इधेर देखू यह नीचे क्या हमारे पास इधार इकवल्स टू में यह फोर है यहां पर फॉर्ए अगस प्लस का यह दोनों आपके पास कैंसिल हो गया बचा क्या आपके पास बचा आपके पास यहां देखो यह तू थाउजन और नीचे एक स्कॉयर प्लस भाइव एक्स न ये नम्मर बचाइव व हो गया अब इसको सी क्लोड कर दो नीचे आप लगा लेंगे लिए कीशन कर दिया आपके पास तो देखो इसको इससे मल्टिप्लाइ करोंगे और इसको से मल्टिप्लाइ करोंगे तो च्यार को जब हमने स्क से मल्टिप्लाइब कर रहा तो आपके पास हो गया 4x2 यह लिख दो यह इसको करना इसको इधर लिखो तो जाएगा 4x2 फिर प्लस का साइन लगा दो इस से मल्टिप्लाइब कर दो देखो 4520 एक्स और यह जो नंबर है आपका देखो यह इधर चलाएगा ना इसको इसको एसे यहां मैं फिर से लिख के बता दे रही हूं इसको आप ऐसे लिखो गया देखाव 2,000 से मुल्टिप्लाइब हुआ इक्वाल्स टू में यह 4 को इसके साथ मुल्टिप्लाइब गट यहां इक्स स्क्वार और प्लस ओror 5 x के सार तो यहां मारे पास निम्हार और 4, 5, 20, 20 खतम हो गया ना, 2, 0 लग गया, अब यह जो 4 है, यह इधर चला जाएगा, 0 से तो मल्टिप्लाई हो जाएगा, 4 कैंसल हो जाएगा, अब इसको गुड़न खंड विदी से हल कर लो, इसको गुड़न खंड विदी से, पहले लिख दो X स्कूर, अब 500 का LCM निकाल ल तो 500 आजाएगा, और प्लस माइनस करें तो 5 आजाएगा, तो उसके लिए आपके पाद आपको नंबर मिल जाएगा, एक आप ले लो 25 और एक ले लो, आप 20 एधर 500 वैसे का वैसे लिख दो, इक्वल्स टू में 0, कौमन निकाल लो X, यहाँ पर X प्लस 25, इधर यही ब्रैक तो X इक्वल्स टू माइनस का 25, देको माइनस का जो नंबर होता है वो, अमान ने माना जाता है, यहाँ लिख दो, अमान ने क्योंकि यह रिनात्मक संख्या हो गई ना, यह हो गया, X माइनस 20 पराबर 0, तो X पराबर प्लस का 20 हो गया, अब जब हमारे पास X का मान आ गया, इंस का मान था, यह गया पास, यह पूस्थ इक कि डिख धैस उंस का मान था, X plus 5 तो 20 plus 5 बराबर हो जाएगा आपके पास 20 में आप 5 जोड़ दो तो होगे आपके पास 25 है ना यानि 25 किलो मेटर चलेगी कार B कितना चलेगी 25 किलो मेटर अब इन्होंने क्या बोला था कार A 400 किलो मेटर चलने में कितना पेट्रोल लगाएगी किलो मेटर चलने में लगा पेट्रोल लगा पेट्रोल बराबर कितना देखो 400 और 400 और नीचे बटे में 20 है ना तो यहां लेग दो देखो 400 और बटे में 20 देखो यह 0 से 0 कट किया 2 1 जा 2 2 2 जा 4 और 1 0 यानि कितना पेट्रोल लगेगा 400 किलोमीटर चलने में 20 लीटर पेट्रोल लगेगा है और ऐसे ही आपके पास 20 लीटर लगेगा और कार भी का भी निकाल लो कार भी फिर वही 400 किलोमीटर चलने में लगा पेट्रोल बनाबर कितना देखो 400 उसमें कितना लगा था 25 कट कर दो देखो 55 जा और 58 जा 40 एक 0 बढ़ गया 51 जा यहाँ पर 51 जा और 5 6 जा 30 यानि कितना लगेगा 16 लीटर पेट्रोल 16 लीटर बस यहां लेग दो अथा कार अ को 400 किलोमीटर चलने में क्योंकि का रेका पुछा नहीं का बीका पुछा तो चलने में सोला लीटर पेट्रोल लगेगा लगेगा बस यही आपका अंसर हो गया बच्चों समझाने कर तरीका अच्छा लगा हो समझ में आया हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरू कर देना जतना जादा से जादा चैनल को सब्सक्राइब करोगे उतना ही मेरा वीडियो डालने का इंटरस्ट और बढ़ेगा और मैं जल्दी से जल्दी वीडियो सारे आपको डालती जाओंगे और आप सारे कुश्चन को सॉल्व कर लेना बाए बच्चों